हरे कृष्णा आज हम जान लेते हैं प्रवपाद का फेवरेट ये गॉंग किस तरह बजाया जाता है बहुत ये सिंपल जिस तरह आप क्लाप करते हैं किर्तन में हरे कृष्णा वो क्लाप की जगे आपको गॉंग बजाना है लेकिन बजाते वे ध्यान कब रखना है आवाज खराब की हो जाती है हम इसको कहीं न कहीं से टच कर लेते हैं अगर कहीं और जाके टच कर देंगे तो उसकी आवाज बैट जाएगे लेकिन उसको कहीं भी टच नहीं करना है अच्छे से होल्ड करके रखना है और जादा से जादा ये उपन रहे ताकि अच्छे से वाइब् अब जितना आप उपर बजाएंगे उतना vibration कम होगा तो आप चाहते हैं कि आप बहुत तेज आवाज ना आए तो उसको तुड़ा उपर बजा लिजी और आप जितना नीचे जाएंगे उतना vibration तेज हो जाएगा और आवाज पतली हो जाएगे तो लगबग लगबग आप समद लीजिए 70% 70% एरिया कवर करके ये नीचे की जगे आप बचाएगे अब स्लो बजा रहे हैं तो वन और टू को धीरे वन टू थू को जोड से और देखें कैसे मैंने अपना हाथ है लेफ्ट हैंड इसको एकदम लूज रखा हुए अगर आप राइटी है तो आप राइट हैंड से बजाएंगे मैं लेफ्टी हूँ इसलिए लेफ्ट हैंड से बजा रहा हूँ तो एकदम हाथ एकदम लूज है, इसको टाइट नहीं पकड़ा है मैंने डंडे को, देख रहे हैं एकदम लूज हैंड से, हरे कृष्णा, अच्छे से यह हो रहा है, ताकि यह लगने के बाद भी अपने आप दूर हो जा रहा है, तो एकदम फ्री हैंड से, इसको फ्री रख के बजाना है, हरे कृष्णा, हरे कृष्णा, टाइट नहीं पकाड़ना है, कृष्णा, कृष्णा, वन्टू थ्री, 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 और फास बजा रहे हैं, तो प् अगर आप थोड़ी सी प्राक्टिस कर रहे तो एक एक्सपर्ट बजा सकते वो है डंडे को बीच में से पकड़ लेना है और इसको डबल बजाने देखें कर दो कर दो कुंद को इस तरह से लेके कैसे वोजेगा है कुछ अ अ इस तरह से